दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ नाम दिए गए हैं। तो दोस्तों, करना क्या है, इन सभी नाम को एक Column में लेकर आना है, कुछ इस तरह से। तो वो आप कैसे कर सकते हैं दोस्तों, एक तो तरीका है दोस्तों, कॉपी करने के बाद आप कंट्रोल वी करेंगे, यानी कि पेस्ट स्पेशल करेंगे, ठीक है। पेस्ट स्पेशल में जाने के बाद वैल्यू और Transpose कर देंगे तो ये आ जाएगा। लेकिन दोस्तों हमें क्या करना है, ये सारे नाम है, वो सारे नाम को इसके अंदर लेकर आना है। तो पेस्ट स्पेशल से दोस्तों इस तरह से नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों एक ट्रिक है, आप उसके माध्यम से आसानी से कर सकते हैं। तो कैसे करना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो करना क्या है, सबसे पहले आपको नाम को इस तरह से लेकर आना है। उसके बाद दोस्तों करना क्या है, इन सबको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कंट्रोल एच प्रेस कर देना है। कंट्रोल एच प्रेस करने के बाद आपके पास रिप्लेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों तो करना क्या है, फाइंड व्हाट फाइंड, आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर इज इक्वल टू लिखना है। उसके बाद रिप्लेस विद, आपको किसी सिंबल के साथ रिप्लेस कर देना है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एट द रेट के साथ रिप्लेस कर दूंगा, ठीक है। तो रिप्लेस ऑल पर क्लिक कर देंगे, फिर ओके कर देंगे और क्लोज कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो अब क्या करना है दोस्तों, इसको सेलेक्ट करके नीचे तक ड्रैग कर देंगे, ठीक है। ड्रैग कर देंगे तो यहाँ पर आपके नीचे तक सेल का जो वैल्यू है, सेल का नाम है, वो आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको इन सबको सेलेक्ट कर लेना है और फिर दोस्तों आपको कंट्रोल एच प्रेस करना है। और जो रिप्लेस है दोस्तों, रिप्लेस में आपको ऊपर एट द रेट के साथ आपको इज इक्वल टू डाल देना है। एट द रेट को इज इक्वल टू के साथ रिप्लेस कर देना है, फिर रिप्लेस ऑल पर क्लिक कर देना है। तो रिप्लेस ऑल करने के बाद ऑल डन वी मेड, ठीक है, रिप्लेसमेंट क्लोज कर देंगे। तो आपके सामने दोस्तों ये नाम जो है ये एक Column के अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं, नीचे का एरिया आप इसको डिलीट कर दें तो ये इस तरह से आपका नाम Column में आ जाएगा। फिर इसको कॉपी करके आप इसको वैल्यू में पेस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप इन सेल को Column के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर आपने सीख लिया होगा किस तरह से सेल की वैल्यू को Column में कन्वर्ट कर सकते हैं। यह दोस्तों एक अच्छा ट्रिक है, आप इसके माध्यम से कर सकते हैं।